असलाम आलेकुम आएम मुहम्मद हसान हाश्मी और आज हम पार्ट वन के चेप्टर नमबर थ्री लेक्चर नमबर सिक्स के साथ यहां मुझूद हैं आज हमने जिन टापिक्स के उपर बात करनी है वो सक्रीन के उपर लिखे हुए आपको नज़र आ रहे हैं हम आज बात करेंगे पैरलल ट्रांस्मिशन की हम देखेंगे सीरियल ट्रांस्मिशन क्या है एसिंक्रोनियस ट्रांस्मिशन और सिंक्रोनियस ट्रांस्मिशन के उपर भी बात करेंगे आज से पहले अगर आप ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो वो आप तक बावासानी पहुंच सका इस मकसद के लिए हम चलते हैं सबसे पहले पैरलल ट्रांस्मिशन की दुरफ parallel transmission basically एक ऐसा method है जिसमें हम simultaneously groups of bits को send करते हैं through wires so wires के साथ हैसी communication जिसमें multiple bits एक वक्त में एक जगा से दूसरी जगा send हो रही हूँ हम इसे parallel transmission के नाम से consider करते हैं याद रिखिएगा parallel transmission आम तोर पे unidirectional होती है मतलब इसकी जो सम्मत होती है वो सिरफ एक तरफा होती है ये दोनों तरफा data को communicate mostly नहीं करवाती है each bit is transmitted over a separate line याद रिखिएगा इसमें जो lines होती है वो लहदा-लहदा होती है जिनके through data ने communicate करना होता है computer system के internally जितना भी data transfer होता है वो याद रिखिएगा mostly वो parallel mode के अंदर होता है यानि उसमें जो lines बनी होती है जिनके जरीए से data ने communicate करना होता है वो parallel lines होती है ये बहुत faster technique है जिसके साथ हम data को एक जगा से दूसरी जगा transmit करते है मैं इसकी example देता हूँ इसकी डाइग्राम अगर हम बनाएं तो आप लोगों को screen के उपर ये नजर आ रही होगी के sender डिवाइस से जब receiver device की दरफ data communicate करता है तो वो parallel lines को use करते हुए binary digits को एक जगा से दूसरी जगा असानी transmit करता है अब हम चलते हैं serial transmission की दरफ a method of transmission in which data is sent only one bit at a time this type of communication is called serial transmission याद रिखेगा जो हमारे पास यहाँ पर bits होती है वो sequentially travel करती है मतलब one after one data की communication होती है so it is slower than parallel transmission because the data is sent sequentially as one bit at a time हमारे पास यहाँ पर data की communication उस तरह faster नहीं होती जिस तरह parallel transmission के अंदर होती है उसकी वज़ा यह है कि यहाँ पर data communicate करता है one by one so one by one यानि sequence के अंदर data की communication की वज़ा से this method is slow अब अगर हम इसकी मिसाल की बात करें तो telephone lines basically यह method यूज करती है जिनके साथ हम data को communicate करते हैं और इस तरह communication वो slow हो जाती है इच individual bit of information travels along its own communication path जो communication path उन्हें assign किया होता है उसी के ओपर उन्होंने एक sequence के साथ वहां से flow करना होता है इसको समचने के लिए हम बात करते हैं डायग्राम के उपर तो वहां से आप लोगों को बासानी समझा जाएगी So there are two types of devices, sender device and receiver device So हमने जब data को sender device से receiver device की दरफ communicate करवाना है तो उसके लिए जो path allocate है उसके ओपर binary digits वो एक मुकमल sequence के अंदर एक जगा से दूसरी जगा वो flow करेंगे अब हम बात करते हैं asynchronous transmission की Basically ये भी एक ऐसी transmission की type है जिसके जरीए से data को character by character हम एक device से दूसरी device या एक component से दूसरे component की दरफ communicate करवाते हैं याद रिखेगा इस transmission के अंदर irregular gaps होते हैं characters के दर्मियान जिसकी वज़ा से transmission के उपर effect पड़ता है याद रिखेगा it is cheaper to implement because data is not saved before it is sent जब data को भेजा जा रहा होता है तो उस वकद कोई भी data save नहीं किया रहता so इसकी वज़ा से data communication उसमें irregular gaps आ जते हैं और आन तोर पे ये transmission भी जो synchronous transmission है उससे slower it uses a start signal इसमें याद रिखेगा एक start signal used होता है then the signal is transmitted at the beginning of each message जब data को send किया जाता है तो वो जो start signal होता है वो उस data के साथ travel करता है so start signal is sent when the character is about to be transmitted जब data को communication के लिए बिलकुल ready कर लिया जाता है और data communication start होने लगती है तो start bit उस data के साथ ही basically destination computer की तरफ चलती है start bit has a value of 0 that is called space state basically हमारे पास यहाँ पे start bit की 2 states होती है एक को हम कहते हैं space state एक को हम कहते हैं mark state space state कब होती है जब data communication के लिए ready है और data वो line के उपर travel करके एक जगा से दूसरी जगा जाने वाला है so cipher का यहाँ पे मतलब यह है the character is about to be transmitted यहाँ पे जो data है वो भेजे जाने के लिए बिल्कुल ready है अभी भेजा जाने वाला है so हम cipher को space state के नाम से represent करते हैं it alerts the receiver and it gets ready to receive the character basically इसका काम सिरफ इतना होता है कि receiver side पे जाके इतला देता है कि data आ रहा है आप उसको receive करने के लिए in the form of character वो ready हो जाए अब उसके बाद अगर data communicate हो गया तो उसके बाद क्या होता है if start bit has a value 1 तो वो जो cipher शुरू में चला था उस cipher में अब 1 बन जाना है it indicates that the line is idle मतलब data पहुन चुका अपनी destination पे receive हो चुका अब line free है अब दुबारा से data communicate किया जा सकता है now उस one को हम simply mark state के नाम से represent करते हैं इसका मतलब यह होता है कि data अपनी destination पे पहुन चुका अब मैं आपको एक diagram के जरीए से इस चीज की वजाहत करता हूँ basically sender side ने data को transmit किया तो data की transmission में irregular gaps थे लेकिन जो भी characters थे उनके आगाज पे जो cipher है वो basically हमारे बाद start bit है उसके बाद data है और उसके end पे stop bit है जिसको हम simply indicate करते है one के साथ जो mark state कहलाती है so cipher ने receiver side पे जाके indication देनी है कि data आचुका आप इसको receive करने के लिए ready हो जाएं जब cipher वहाँ destination पे पहुँच किया अब one state वो basically mark करती है वो इस चीज की indication देती है कि line free है दुबारा से data communication वो start की जा सकती है asynchronous transmission synchronous transmission से slower है अब हम बात करते हैं synchronous transmission क्या है in this transmission the saved data is transmitted block by block यहाँ पर याद रिखेंगा जो data save हो चुका या save था हमने उस data को block by block send करना होता है asynchronous transmission में character by character data travel करता है लेकिन अगर हम बात करें synchronous transmission की तो यहाँ पर data packets की यानि blocks की शकल में travel करता है each block में consist of many characters हो सकता है कि वहाँ पर बहुत से characters मुझूद हो मिसाल की दोर पे पूरा एक नाम पूरा एक paragraph होगा जिसको हम बासानी एक जगा से दूसरी जगा transmit कर सकते हैं तो इतने huge data को control करने के लिए फिर जाहर हमें कोई न कोई तो scheme यूज़ करनी पड़ेगी इस मकसद के लिए जिन packets को या blocks को send किया रहा है उनके लिए फिर almost एक clock control यूज़ किया रहता है जो timing information को control कर रहा होता है अब इसके बाद अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि इसमें data की communication कैसे होती है तो याद रिखेगा अलार्ज अमाउंट आफ information can be transmitted at a single time with this type of transmission इस transmission के दिरिये से हम huge amount के अंदे data को एक ही वक्त में communicate कर सकते हैं याद रिखेगा इस बच फास्टर देन असिंग्रोनियस transmission and other types of transmission as well because there is no regular gaps between the characters यहां पर कोई भी gaps नहीं होते एक ही वक्त में सारा data वो block की शकल में convert होता है और फिर हमने उनको further send करना होता है अगर इसकी diagram आप देखें तो बहां से आप लोगों को बासानी इसकी समझा आ जाएगी इस communication के लिए आम तोर पे remote computer यानि remote computer से मुराद आपका server computer है या फिर बाद उकात आप लोगों का जो personal computer है वो भी हम इससे मुराद ले सकते हैं तो उसके साथ अगर आपने printer या कोई एक ऐसी device जिसमें आपने data को blocks की शकल में send करना है तो वहां पर आम तोर पे इस communication को perform किया जाता है याद रिखेगा this communication is suited for remote communication between computer and related device like printer etc हमारे पास वो सारी devices जो remote communication की तरह data को communicate करने की responsible होती है वहां पर ये reasonable एक scheme है जिसके साथ हम data को further communicate कर सकते हैं अब इसकी diagram अगर आप देखें तो वहां पर आपको नजर आएगा कि sender side से बहुत से packets हैं की वक्त में transmit हो रहे हैं block कहते हैं वो frame या block जो होता है वो receiver side पे जाता है receiver computer उसको receive कर लेता है such type of communication is too much faster उमीद है आज के इन topics की आपको समझाई होगी मुलागात होगी इंशाला अगले lecture के साथ अपना बहुत ख्याल लखिएगा अगले lecture के साथ अपना बहुत ख्याल लखिएगा लेवेद लेखे करें कॉस्या नाथ करेंज ऑगले